सब्सक्राइब करें सभी किचन को और इस बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे मेरा लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलेगा और यह बिल्कुल फ्री है आज मैं बनाने चाहरी हूँ दूद पेडा तो मैं हाँ पे एक पैन लूँगी जिसमें मैं तो मैं यहाँ पे लूँगी एक लीटर दूद फूल क्रीम वाला जिसको मैं इसमें डाल लूँगी अब गैस का फ्लेम अन करके मैं इसको हाई फ्लेम में लगातार इसको चलाते रहूँगी थोड़ी देर बाद हम आपको दिखाते हैं दूद में उबालाना शुरू हो गया है अब मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम लोग मीडियम करके इसको ऐसे ही चमच चलाते रहूँगी चमच हमको चलाते ही रहना है बिल्कुल भी नहीं रोकना है नहीं तो कडाई के नीचे इसमें जमना शुरू हो जाएगा इसके हमें बहुत ज़्यादा थीक रखना है इसके क्वांटिटी कम से कम आधा रखना है तो इस तरह मैं इसमें चमच लगतार चलाते रहूँगी थोड़ी दिर बाद हम आपको दिखाते हैं देखिए इसके क्वांटिटी आधे से भी ज़्यादा कम हो चुकी है इसी तरह हम इसमें चमच चला ही रहते और आगे चलाते रहेंगे और जो किनारों में मलाई जम रही है उसको हमें निकालते रहना है और इसको और ज़्यादा थीक करना है इस तरह मैं इसको चमच चलाते रहूँगी इसमें तो देखें हम थोड़ी दिर बाद आपको दिखाते हैं यह पूरी तरह से ठीक हो चुकी है आप इसमें डालूंगी मैं चीनी यहाँ पर मैं डालूंगी तीन चीनी चीनी आप मीठा आप अपने ही साथ से कम या जादा कर सकते हैं अब इसको मिला लूंगी इसी तरह इसमें लगतर चम्मा चलाते रहना है चीनी डालने के बाद इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा आपको दिखाते हैं तो इसको चेक करेंगे कि यह पर्पेक्ट बन चुका है किनी तो मैं इसको कर देती हूं अब थंड़ा हुने के बाद हम इसको बनायेंगैं तो थंड़ा में के बाद में थोड़ा सा घीशा Key और इसे गौल गौल शेप में बनाते जाओंगे इस तरह से देखे मैं इसको बना लिए हूँ और पीस से इसको ऐसे हलका सर शेप देदूंगी इससी तरह बाकी को भी मैं बनाते जाऊंगी तो देखे मैंने सभी को बना के रेडी कर लिया है तो रेडी है हमारा दूद पेड़ा तो बताइएगा कि कैसा लगा और अगर आप हमारे चैनल में नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेयर करें मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ बाबर झाल